नमस्कार, और आप देख रहे हैं the RK news में। दोस्तों, भारत की अनुभवी स्टार फराटा धाविका हिमा दास को शुक्रवार को assam police में उप अध्यक्ष DSP बनाया गया। इस मौके पर हिमा ने इसे बचपन का सपना सच होने जैसा बताया। इस दौरान उन्होंने कहा कि एथलेटिक्स करियर जारी रहेगा। शुक्रवार को आयोजित एक समारोह में असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने हिमा को नियुक्त पत्र सौंपा। इस मौके पर पुलिस महानिदेशक समेत शीर्ष पुलिस अधिकारी और प्रदेश सरकार के अधिकारी भी मौजूद थे। वहीं इस खास मौके पर हिमा ने कहा कि वह बचपन से ही पुलिस अधिकारी बनने का सपना देखती आई हैं। उन्होंने कहा कि यहाँ लोगों को पता है मैं कुछ अलग नहीं कहने जा रही, ही मैं पुलिस अधिकारी बनना चाहती थी और यह मेरी माँ का सपना भी था। उन्होंने कहा कि वह हिमा की माँ दुर्गा पूजा के दौरान मुझे खिलौने में बंदूक दिलाती थी। माँ कहती थी कि मैं assam police की सेवा करूं और अच्छी इंसान बनूं। एशियाई खेलों की रजत पदक विजेता और जूनियर विश्व चैंपियन हिमा ने कहा कि वह पुलिस की नौकरी के साथ खेलों में अपना करियर भी जारी रखेंगी। हिमा ने कहा कि मुझे सब कुछ खेलों की वजह से मिला है। मैं प्रदेश में खेल की बेहतरी के लिए भी काम करूंगी और असम को हरियाणा की तरह सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला राज्य बनाने में कोशिश करूंगी। assam police के लिए काम करते हुए अपना करियर भी जारी रखूंगी।